दो सितंबर को बारत और पाकिस्तान के बीच एशिया कब टूनमेंट का सबसे बड़ा मुकाबला खेला जाना है वहीं इस मुकाबले में कुछ घंटे पहले भारत की प्लेंग 11 को लेकर एक बड़ी बात निकल कर सामने आई है दरसल भारते टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान कल होने वाले इस मैच में भारत की प्लेंग 11 को लेकर कुछ खिलाडियों को नाम इस्पिश्ट किये हैं इसके साथ ही उन्होंने अपनी बातों से ऐसे संकेत भी दिये कि पाकिस्तान के खिलाफ भारत पूरी मजबूती के साथ पाकिस्तान का सामना करेगा जिससे इस साफ होगे है कि भारत इन 11 खिलाडियों के साथ खेलने उतरने वाला है इस दोरान रोहित ने कुछ ऐसी बातें भी कहीं जो पाकिस्तान टीम की नहीं दोड़ा सकता है भारत की प्लेंग 11 के अलावा कप्तान की तरफ से पाकिस्तान को दी गई चुनाथी को जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहीएगा एशिया कब 2023 का टूनमेंट का सबसे रोमान चक मुकाबला शनिवार यानि की दो सिदंबर को खेला जाएगा जब भारत और पाकिस्तान की टीम एक दूसरे के आमने सामने होगी दौनों टीम कई महीनों बाद एक दूसरे के खेलने उतर रही है ऐसे में इस आगामी मुकाबले को लेकर फैंस के बीच भारी जोश और उचसा देखने को मिल रहा है इस मुकाबले से पहले दौनों टीम की प्लेंग 11 को लेकर भी काफी चर्चा चल रही है दौनों ही टीम में एक से बढ़कर एक धुरंदर खिलाडी मौजूद है ऐसे में इस बड़े मुकाबले में दौनों टीम किन 11 खिलाडियों को जगा देती है ये काफी दिल्चस्प सवाल बना हुआ है दौनों टीम की प्लेंग 11 की बात करें तो इस आगामी मुकाबले के लिए पाकिस्तान की प्लेंग 11 की इस्तिती साफ नजर आती है वहीं भारतिय टीम की प्लेंग 11 को लेकर अभी भी असमंजस तब बनी हुई है पाकिस्तान की प्लेंग 11 को लेकर साफ इस्तिती कहने के पीछे की वज़ा नेपाल के साथ खेला गया मैच है जिसमें पाकिस्तान टीम ने नेबाल के खिलाफ जिस तरह का शांदार प्रदर्शन किया उसके बाद पार्ग टीम अपनी प्लेंग 11 के साथ चेड़ छाड़ नहीं करना चाहेगी ऐसे में नेबाल के खिलाफ पार्ग टीम जिस प्लेंग 11 के साथ खेलने उतरी है उसी टीम के साथ एक बर फिर आगामी मुक किन 11 खिलाडियों पर इस महा मुकाबले के लिए विश्वास जटाते हैं ये बड़ा सवाल है। पाकिस्तान के खिलाफ होने वाले इस मुकाबले में भारत की तरफ से कप्तान रोहित शर्मा और शुभुमन गिल ओपनिंग करेंगे। मुहमद श्रमी के साथ उतरेगा ऐसे में इस पिनर गिनबास के लिए अनुभवी कुलदी पियादव टीम इंडिया की तरफ से खेलते हुए नजर आने वाले।